नमस्कार मैं ललीता सेनी नभी रसोई में आपका स्वागत करती हूं अक्सर आपके गर पे कोई मेमान आ रहा है या फिरी टाइम पे हो तो गर पे पनीर ना हो या छोले भी गोई हो ये नहीं हो फ्रीज के पास जाके वापस आ जाते हैं लेकिन बनाई है आज कास्ट रिक्ष से शिमला मिर्च इस्टी रिक्षी बनाई है आपको बहुत पसंद आएगी आज नभी रसोई में बन रहे है वो रेसीपी जो धाबे वय रेस्टोरेंट में बहुत मेंगी मिलती है और इतनी सस्ती सी बनाएंगे हम गर पर क्रेवी वाली शिमला मिर्च बहुत ही अच्छी मुती है बहुत इमेजिंग बनती है कास्ट रिक्षय बनाना सुरू करते हैं शिमला मिर्च और प्यवाली के लिए सिमला मिर्च के लिए गिरेवी के लिए मैं टमाटर काच लीए हूं अब प्याज को कट लेती हूं चोटी साध Park ने लिएんなा मिर्च जो च्रेवी भाली मिलता है रोटल में बहुत मेंगी बनाना उन्हें लेटी हो दो पिल्कुराइं गडाना款 थ्य Gwen लसन और अद्रक का पेश्ट बन बन चुका है अंक मैं प्याज की कि धरेवी बना लेती हूं प्याज और हरी मिर्च की मिक्शी में पीसके के फैसे ख़ल अरे मिर्च निकाल लेती हूं आपको मिक्यसा घ्र को रवार बार में दोने की जुर्त नहीं है इसे में टमाटर डाल और टमाटर का पेस्ट प्रेश्ट बना ले की तयार हो गया इसे भी आख बावल में निकाल कि आप सभीटार तयार हो गाइड कि देखे कट कर देती हूं और इसके पूरे बीजों को निकाल देती हूं और इसके बीज बहुत यह मैजिंग है बहुत अच्छे हैं सिम्ला मिर्च के बीज होते हैं वह बहुत ही सवादिश्ट होते हैं आलू वाले मसाले के अंदर इनके बीज को एड़ करना है यह देखे इस तरह से म बिल्कुल हरी के हरी रहें और खाने में बहुत ही टेस्ट रहें और काली पीली सिम्ला मिर्चे ना रहें इसलिए एक फोलो करने हैं जो मैं दो उबले हुए आलू ली थी उसे बिल्कुल इसका पेस्ट बना लेती हूं हाथों की साथ अशी इसका पेस्ट बना लेती हूं बिल्कुल और मैं जो ट्रिक बता रहे थी आपको फोलो करने हैं यहां पे दो गिलास पानी ले रही हूं मैं इसके पैन के अंदर और इसको उबलने देती हूं कि इसके अंदर में एड़ करूंगी थोड़ा सा खाने वाला सोड़ा अब मैं इसके अंदर इसको एड़ कर दूंगी अब इसे थोड़ी देर के लिए ड़क्त के रख देती हूं और इसको बोईलों ने देती हूं खाने वाले सोडे के अंदर इसको बोईल करेंगे तो शिम्ला मिर्च का कलर हरा का हरा ही रहेगा देखे आप शिम्ला मिर्च बोईल हो रही है देखे कितनी वैसी की वैसी हरी की हरी शिम्ला मिर्च है कोई भी इसका कलर चैंच नहीं हुआ वैसे जैसे शिम्ला मिर्च थी वैस कर capable मैंने एक पे से अंदर निकाल लिया। अम में एक पैन लेत 1997 के अंदर ऑइल डाल देते हूं कि कि उयल गरम हो रहा है। से अंदर में अधी चम्माज जीडार डाल देते हूं आधी ढमसे पाउडर डाल देते हूं आदी चमज स्वावडर डाल देती हूं चुटकी बर हिंग डाल देती हूं आदी चमज हल्दी पावडर एड़ कर देती हूं इसके अंदर आद्विक नमक एड़ कर देती हूँ अपने सावाद लू सार मैं इसके यंदर आएप चमेच लाल मिर्च पावडर कास मेरी मिर्च aड कर देती हूं इसके इनदर जो कलर के लिए बहुत अच्छी रहती है इसके अदर सब्जी के अदर कलर आता है बहुत अच्छा मैं इसे मिक्स कर दी हूँ अब मैं जो आलू का पेस्ट बना के रखी थी वो मैं इसके अंदर एड़ कर दूंगी अब इसे मसाला तयार करें हूँ सिम्ला मर्च के लिए जो इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है सिम्ला मिर्च के लिए आलू का पेस्ट बिल्कुत तयार हो गया मसाला हमें एक प्लेट के अंदर निकाल लेती हूं इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूं फेला के इसे मसाला ठंडा होते हैं जब तक देखते हैं सिम्ला मिर्च के लिए ग्रिवी बना लेते हैं और मैं एक पैन ले लिए और पैन के अंदर ओयल एड़ कर लिए हूँ नहीं संट मारें छुट्के वर हींben और अद्रक लसन का पेष्ट बना रखे दिखते मैं रखेता है। यह अदि चम्मुडवाँ पौदर अदीच्दमा जीरा पौडर, अधिच्दमास दणिया पौडर अधिच्दमास कश्मीरी मिर्च और आदीच्मास हल्दी पौडर यह स अपने स्वाद अनुसार एड़ करना है अभी इसके अंदर अमचूर पावडर एड़ कर दी हूं आधी चम्मच अभी से तरह से मिक्स करूंगी किbelly में ग्रेवी में बहुत अच्छा टैस्टो आएगा अमेश के अंदर एड़ करूंगी कस्तूरी में अच्छी यह अच्छी लगती है हमें इसके अंदर एड़ करूंगी एक चम्मच चीनी की चीनी से बहुत खटा मीटा टेस्ट आएगा प्याज का पेस्ट बना के रखी ती वो एड़ कर दी हूं इसको पकाती हूं अच्छी तरह से हुआ है यह दो प्याँ ठीडे हैं कि अभ्याg का फेष्ट का फेष्ट बना के रख्टी अभी शिप कनी के नेती हुँ थोड़ी देर और मेंट करती हुं मैगी वाला मसाला आपके पास मैगी Trump मासाला व। चाट मसाला कोई भी वह एड़ कर सकते हो आप अब मैं इसके वाद मैं एड़ गरूंगे कटा हुआ हरा दनिया कि हरे दनिया शी बहुत अच्छा ग्रेवी के अंदर टेस्ट आता है कि अब मैं इसके अंदर एड़ करूंगी मसाला पकने के बाद में टामाटर का पेष्ट टमाटर को पेष्ट को अच्छी तरह से मिक्स कर दोंगी अब गिरेवी तयार होगी मैं इसके अंदर एड़ करूंगी जो सिम्ला मिर्च के बीज निकालेते वह वीज इसके अंदर एड़ कर दूए यह बहुत ही ग्रेवी के अंदर बहुत अच्छे लगते हैं सिम्ला मिर्च के बीज अब मैं इसको डख के थोड़ी देर के लिए पकने देती हूं इतनी देर में देख लेते हूं सिम्ला मिर्च के अंदर मसाला बढ़ लेती हूं सिम्ला मिर्च के अंदर एक एक करके सभी सिम्ला मिर्च के अंदर यह मसाला एड़ कर लूँगी देखिए कि याप उबलने के बाद में भी शिम्ला मिर्च का कलर 1 CH Raha हरा है एक हे आरके मैं सबी शिम्ला मिर्च को बढ़ लेती हुँ MICHAEL कि दबा आराम से पर यह बिल्कुल सिम्ला मिर्च को दबा के बनना के बना। और का 2 आठी हिसे बढ़र देना है मुझ। बहुत बहुत ही अच्छ सबी सिम्ला मिर्च को बर ली हूँ पूरा मसाला सिम्ला मिर्च के अंदर बर गया है और अब देखिया आप कितनी अच्छी लग रही है शिम्ला मिर्च बरी हुई जो सिम्ला मिर्च का पार्ट नीचे से ब्रोबर नहीं है उसे कट कर देना कट कर के फिर सीधी रखना और आप डेंशन ना लो इसका मसाला नहीं निकलेगा बिल्कुल भी पीछे से यह जो उगर दुगर म शेप अच्छी नहीं तो शेप को इसको कट करके फिर सीधी रख दो देखे आप कितने अच्छी शिमला मिर्च बनके तयार हुई हैं वाव कितने अच्छी शिमला मिर्च मसाला भर के तयार हुआ है अब मैं इतनी देर में देख लेती हूं ग्रेवी बनके तयार हुई नए हुई शिम्ला मिर्च की ग्रेवी बहुत अच्छी तयार हुई है बनके थोड़ी देर और पकने देती हूं इसे थोड़ी देर पकने के बाद मैं इसके अंदर एड़ करूंगे स स स सब मिर्च स्टेश में इस सद्षीपहलकी। जड़ी चलाते रहना हैं क्योंकि यह फटे प्रवता हैं आंच्यक्ति अन्दर डई वि़्कल मिक्स हो चुका है अमेसिउष इस टेश पर एड़ करूंगी अब गरम मसाले को मैं मिक्स कर देती हूं अब मैं इसके अंदर एड़ करूंगी थोड़ा सा ग्रेवी पतली करने के लिए पानी एक गिलास पानी एड़ कर दूंगी ग्रेवी पतली बने शिमला में आसानी शिये इसके अंदर डूब जाए शिमला में ची ग्रेवी बनकर तयार हो गई अब मैं इसी स्टेज पर सिमला में जो मसाला बरके रखी थी वह इसके अंदर रख दूंगी विल्कुल देगे इसका एक्स्ट्रा पाट काटने के बाद में यह शिमला में पिल्कुल सीधी रखी हुई है ना दर इधर उधर करेंगे थोड़ी थोड़ी जिम्ला मिर्च के ऊपर गिरेवी एड़ कर देती हो देखे कितने प्यारी तो यह लाज जवाब शिम्ला मिर्च बन के तैयार हुए और तो बड़े बच्चे भी बहुत मज़े जब भी आप नेमान आए या गर पे शिमना मिर्फ को परोसे अर फिवय प्रॉसना पर उसके बाद में शिमना मिर्फ परोसना अब को उसके ऊपर थोड़ तोड़ी जुल ढाल के यह मैं इसको गरेट कर दूंगे अरह दनिया इसके उपर एड़ करने से यह फीकी फीकी नहीं लगेगी एकदम अच्छी लगेगी शिम्माम flexibility और गर फेठ थोड़ा सा पणीर पड़ा हो तुकड़ा तो वो इसके उपर गरेट कर देना क्योंकि यह प्णीर से शिम्मामीर्च का टेस्ट एकदम दुगना हो जाएगा रेस्टोरेंट वेड़ा बेग स्टाइल में शिम्ला मिर्च आप भी बनाना चाहो तो एक बार जरूर ट्राइक करना और एक बार इनका आपको टेस्ट का पता लग गया कि यह टेस्ट बहुत अच्छा है तो आप बार-बार बनाने का मन करेगा आपका नवेर रसोई के अंदर आपको शिम्ला मिर्च की रेशी पी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करेजिए जय हिंद जय वारत तन्री